मुद्मंगल में तूजनी संत समाज सम्भाननी भक्त सज्जनों भक्ति मई माताओ बहनों सद्गुरु कबीर सहब जी कहते हैं यहां इसंबल कर ले आगे विसई बाट स्वरग विसाहन सब चले जहां बनिया नहीं हाट यह साहब जी की साखी है थोड़े से इसमें सब्द हैं लेकिन इसका भाव बहुत ही गंभीर है साहब कहते हैं यहां इसंबल कर ले यहीं संबल कर लो संबल का मतलब होता है साधन सामग्री उपियोगी चीजों का अरजन उसकी व्यवस्था आगे विसई बाट आगे आगे का मतलब इस मानव जीवन के बाद इस जीवन को चूक जाने के बाद विसई बाट यह मानव जीवन में तो भक्ती भजन शादना शान्ती और कल्याण करने का पूरा चांस है लेकिन अगर यहां यह काम ना किये तो साहिब कहते हैं आगे विसई बाट आगे जब इस जीवन के बाद तुम कहीं और चले जाओगे इसको छोड़ करके तब कहां जाएंगे कुल चार ही जगा है जीवन के रहने के लिए कुल चार ही जगा है मनुष सरीर में रहेंगे या पसू बनेंगे या पक्छी बनेंगे या कीड़ा मकोड़ा बनेंगे और क्या बनेंगे चार ही खानिया है तो एक के बाद अन्य तीन तो बहुत ही सामान बहुत ही निक्रिष्ट और दुख दाई भूमिका है तो सद्गुरु कहते हैं आगे विसई बाट आगे तो वहां केवल विसियों का रास्ता है विसियों को भोगो देखो सुनो खाओ पियो और वाशनाओं का प्रियोग करो बच्चे पैदा करो और एक दूसरे को मारो और दूसरों द्वारा नश्ठ हो जाओ बस यही चलेगा और कुछ नहीं होगा लेकिन मानव जीवन में विचार है, चिंतन है, सद्गुण है, सदाचार, सुधार, सेवा, भक्ती, शान्ती, इनसाब की संभावना है तो आगे विसई बाट, स्वर्ग विसाहन सब चले, जहां बनिया नहीं हार लोग स्वर्ग सुख पाना चाहते हैं स्वर्ग का मतलब आनंद, आत्मा आनंद वो परमा आनंद लोग वो आनंद पाना चाहते हैं लेकिन वहां जाकर के, जहां ना ब्यापारी हैं, ना बाजार हैं कोई आप सामान खरिदना चाहें तो वीरान में, जंगल में, सुन्ने अस्थानों में जाएंगे तब वहां थोड़े मिलेगा कोई बाजार हो, कोई ब्यापारी हो, दुकान हो वहां जाएंगे तो चीजें मिलेगे इसी प्रकार जो आनंद हम चाहते हैं, परम सुख चाहते हैं वो हम सून्ने में पुकार रहे हैं अथवा जाकर के इस थूल, पेड, पहाड, पत्थर, पानी इन जगहों में खोज रहे हैं वस्तू अन्ते खोजे अन्ते क्यों कर आवे हाथ सज्जन सोई सराहिये जो पारख राखे साथ तो जहां जो वस्तू है, वहीं हमें खोजना चाहिए तब वो चीज मिलेगी तो साहिब कहते हैं पहली बात कि यहां इसंबल कर ले संबल हमारे कल्यान की सामग्री क्या है जिसको प्राप्त करने के लिए सद्ग्रु कहते हैं किन चीजों से मनुस्य सुखी होता है दुख और सुख के साधनों को पहचानना चाहिए हर नर्नारी को यह जानना चाहिए कि मुझे सुख कहां मिलेगा और मैं जो दुखी हूँ उन दुखों का कारण क्या है दुखी हम है इच्छाओं कामनाओं से अपने जीवन में हो रहे गलत करमों से अब गलत करम क्या है जब तक पहचान नहीं होगी तब तक ना सुधार होगा और ना अच्छी चीजों का ग्रहण होगा कपड़े में दाग लगा है जब यह हम जानेंगे तभी तो धोएंगे कपड़ा इसी प्रकार हमारे जीवन में दुख है यह जब महसूस करेंगे तब उसकी पहचान करेंगे और फिर दुखों को मिटाने के लिए प्रयास करेंगे और जिन साधनों से दुख मिटेगा उन साधनों को प्राप्त करेंगे तो हम यह जानें कि दुख क्या है दुख क्यों मिल रहा है दुख आपके पास दुख नाम की कोई चीज ही नहीं है जीव का स्वरूप आनंद स्वरूप है केवल आनंद आनंद इसलिए कहा गया है जीव सुख स्वरूप है जीव लेकिन ये दुखी इसलिए है कि ये बिजात इसे प्रेम करने लग गया है अब बिजात ही क्या है जीव के अलावा अपने स्वरूप के अलावा जितना यहां जो कुछ है प्राणी पदार्थ मिट्टी पानी आग हवा नर नारी पेड़ पहाड नदी जरने रुपए पैसे घर मकान ये जितनी जो चीजें हैं ये सब जीव से अलग की चीजें हैं और इन ही में हम प्रेम कर रहे हैं और इन में प्रेम करने से इनके वियोग की खटक पता चलता है सताती है हमें और इन ही में से इनकी इच्छाएं हमें परेशान करती है और यही फिर दुख है जो चाहते हैं वो पूरा नहीं होता है प्राणी पदार्थों में प्रेम करने का मतलब इन्ही में राद दिन अपने मन को जोड़े रहना, मोह करना और जो हम मोह करते हैं जैसा इनसे चाहते अपेक्छा रखते हैं तो क्या वो पूरा होगा? पूरा नहीं होता अपेक्छाए छोड़ने तो दुख हमारा समाप्त हो जाए पुत्र से अपेक्छा होती है कि पुत्र ऐसी हमारी बात माने इस दन से वो हाथ जोड़े खड़ा रहे, ऐसा आग्यान वर्ती बनए आईसा बोले अम्मन होता है गया ऐसे रहे लेकिन क्या पुत्र जैसा मन चाहता है वैसा हो जाएगा नहीं होता है हमारा सरीर अपना नहीं होता है वैसा, जैसा चाहते हैं वैसा घर नहीं होता, जितना चाहते हैं उतना रुपया नहीं मिलता है जितना चाहते हैं वैसा कोई भी चीज नहीं मिलता है, यहां पूरा नहीं होता है और मन कहता है कि ऐसा हो यही है विरोध मन कहता है ऐसा हो और संसार से जहां जहां से चाहते हैं वो प्राणी पदार्थ वैसा हो नहीं सकते तो इसी खीचातान में मन का गंद चलता रहता है और यही है दुख और इस दुख को मिटाना अगर चाहते हैं तो अपेक्छाएं छोड़ दे बस ना हमें सरीर को अपने बदलना है ना चीजों को, ना घर को, ना लोगों को ना संसार को बदलना है सुखी होने के लिए बस एक है चीज कर लेना है अपने मन को बदल लेना है हमारा मन जो राग कर रहा है जो मोह कर रहा है लाणि पदार्थों की हानी में करोध करता है बस इनी को छोड़ दें अब बदल दें प्रेम में बना ले त्याग में बना ले शंतोष में बना ले धैरिवान शहboardsील नाले वह थोड़ा सा बदलाव ही तूरा सिब हमें दुखों से सुख की और पहुंचा देता है तो सद्गुरु कहते हैं यहीं वो काम संभव है कब संभव है इसी जीवन में मानो जीवन में जब मनुस सरीर को छोड़ करके हम पशुआ दिखानियों में चले जाएंगे तो क्या संभव है आप एक बैल से कहिए कि है बैल बड़ा कीमती जीवन है तुम्हें इतनी ताकत मिली है इतना बड़िया सरीर मिला हुआ है जरा कुछ भजन किया करो सत्संग में बैठा करो और संयम का जीवन जीओ तो क्या बैल ऐसा कुछ कर सकता है नहीं कर सकता है एक उट से कहो एक हाथी से कहो एक घोड़े से कहो उनके जीवन में कुछ बदलाव नहीं आएगा क्योंकि उनके जीवन में इंद्रियों की प्रधानता है कर्मों की नहीं, मन की नहीं मन नात मनुस्याहा मनुस्य के जीवन में मनन चिंतन होता है अन्य प्राड़ी मनन नहीं करते वे केवल थोड़ा सा करते हैं वो अपने जहां रहते हैं अपने घर को, घोशले को, बिल को याद रखते हैं अपने बच्चों को पाचान लेते हैं अपनी खान-पान की सामग्री को पाचान लेते हैं बस थोड़ा सा वो मननचिंतन करते हैं ज्यादा नहीं लेकिन मनुस्य के मनन्चिंतन को क्या कहना मनुस्य ने मनन किया तो एक लोहा को वो आकास में उड़ा दिया लोहा एक छोटा सा लोहा उसको हम फेकते हैं उपर खट से गिर जाता है लेकिन मनन करने के बाद उसको व्यवस्था दी गई और उस व्यवस्था में इतना सोच विचार चिंतन तक्निकी अपनाया गया कि अब वो घंटों घंटों दिनों कई दिनों महीनों तक आकास में उड़ता है बहुत लोगों को लेकर बहुत चीजों को लेकर के और एक निश्चित अस्थान पर पहुचा देता है सुरक्षित हवाई जहाज तो ये मनुस्थ के सोच का ही तो परिड़ाम है मनुष्ण ने सोचा और सोचते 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 एक लोहा पानी में तुरंत डूब जाता है लेकिन इसने उसको ब्यवस्था दिया और उस ब्यवस्था के तहत हजारों लोगों को बैठा करके उस जहाज में महीनों महीनों महा तुफानी यात्राओं को करते हुए समुद्र में व्यक्ति एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर बहुत दूर की यात्रा कर लेता है क्यों ऐसा हुआ एक सोचने का परड़ाम है मनन का एक फ्ल है मनुस्त ने मनन किया है इसलिए ये संभव हो सका है मनुस्त ने मनन किया हम यहाँ बैट कर बोलते तो इतने लोग ही नहीं सुन पाते लेकिन इसने सोचा कि कोई एक ऐसी चीज बनाया जाए जिसके सामने बोलें तो बोलने से वो आवाज दूर तक सुन्दर आवाज में सुरीली आवाज में बहुत से लोग एक साथ सुन सकें माइक बना दिया गया माइक से तार जोड़कर एक मसीन में पहुचा आया गया और उस मसीन ने माईक के माध्यम से हार्ण और साउंड के द्वारा धूर तक बहुत से लोग सुन सकें ऐसी एक व्यवस्था दे दिया और ये सोचने से हुआ ना हम यूँ ही बोलते तो ठक जाते और सब लोग सुन भी न पाते लेकिन अब इस माईक का सहारा लिया गया तो बहुत से लोग सुन सकते हैं बड़े आराम से सुन सकते हैं इसी प्रकार पुस्तकें बनी मकान बने बहुत सी मसीने बनी टेली वीजन टेली फॉन बने यहीं से बैठे बैठे दूर के लोगों को द्रिश्यों को देखा जा सकता है इस सोचने के कारण हुआ जब भावतिक जगत में इतना सोच करके इतनी नई नई चीजों का निर्माड इतना नई नई वस्तुओं की खोज हुई और बहुत सारी सुविधाएं अपनाई गई जो व्यक्ती कभी जोपड़ी में पेड़ों पर कंद्राओं में गुफाओं में रहने के लिए मजबूर होता था आज वहीं अपने सोचने के परणाम में ऐसी ऐसी भब विल्डिंगें बनवाया कि एक ही मकान में हजारों लोग रह सकते हैं बहु मंजिला थोड़ी सी जगा में सैक्डों सैक्डों मंजिल का भवन निर्माण कर लिया यह सोचने का ही तो परणाम हुआ ऐसी ऐसी चिकितसाएं शुरू हुई कि मनुस्य के सरीर के बहुत से अंगों को बदला जा सकता है सज्जनों इतना सब करने के बाद इतनी योगिता होने के बाद इतनी कलाकोशल इतनी पुद्धी इतना मनंचिंतन होने के बाद भी मनुष से अपने गंदे मन को पवित्र नहीं बना पाया अपने दूसित विचारों को पवित्र विचार ना दे सका इसलिए दुख है अपने अंदर उठ रही काम क्रोध लोग मोह की तरंगों को मिटा करके वो भक्ती बोध विचार दया छमा चांती सदगुनों की तरंगों को अंदर ना पैदा कर सका इसलिए दुख है एक तरफ इतनी योगता और दूसरी तरफ इतनी कमजोरी की थोड़ी सी अपनी भावना को नहीं बदल सकता है और जिसके काड़ दुख है जबकि यह पूरी तरह से संभव है इसमें आदमी सोवस है जरूरी नहीं है कि हर इंसान मसीन बना सके हर इंसान हवाई जहाज बना सके हर इंसान टेलिवीजन टेलिफोन बना सके लेकिन यह जरूरी है कि हर इंसान सत्य बोल सकता है हर इंसान सदगुणी हो सकता, संतोसी हो सकता काम, क्रोध, लोह, मोह को छोड़ सकता है आसकती को जीत सकता है और अपने जीवन में हो रहे कलह, बिवाद, लड़ाई, जगड़ों को मिटा सकता है दुख किसलिए है हम हवाई जहाज नहीं बना पाएं है क्या इसलिए हमारे जीवन में दुख है हम टीवी नहीं बना पाते हैं इसलिए दुख है हम कारी गरी नहीं कर पाते हैं बड़े मकान बनाने की इसलिए दुख है नहीं नहीं ऐसा कोई दुख नहीं है हमारे जीवन में हमारे जीवन में जो दुख है तो यहा है कि हम क्रोध को नहीं जीत पाए हैं हम लोभ को नहीं जीत पाए हैं हम आसकती को नहीं जीत पाए हैं और हम अपने जीवन में हिंसा हत्या को नहीं छोड़ पाए हैं हम गाजा भ भांग बीडी सिगरेट सराब को नहीं छोड़ पाए हैं इसलिए हमारे जीवन में दुख हैं और यह सरल भी है और यहीं सुख का कारण भी है और हम यहीं कर भी सकते हैं और फिर भी नहीं कर पा रहे हैं देखो तो जो जितना उपयोगी होता है वो उतना ही सराल होता है वो उतना ही बड़ा संभव भी है जैसे आपके घरों में हीरा मोती कितना होगा आपके घर में साइद हीरा ना भी हो और हीरा की जरूरत भी नहीं है हीरा बहुत महगा है और आपको जरूरत भी उसकी नहीं है और है भी नहीं उसके बिना कोई काम में रुकावट नहीं है और बहुत महगा है उससे ज़्यादा सस्ता सोना है और सोना सायद है कि कई लोगों के पास रहता है बहुत धरों में रहता है और उससे सस्ता भी है और उससे ज़्यादा उपयोगी भी है लेकिन वह भी ना मिले त तो क्या होगा कोई हमारी जिंदगी रुख जाएगी कोई बात नहीं उससे ज्यादा चांदी सस्ता है चांदी बहुत लोगों के पास रहता है सस्ता भी है अव उपयोगी भी है लेकिन चांदी भी ना मिले तो कोई हर्जा नहीं लोहा चाहिए लोहा के बिना बहुत काम में अड़चने होगी तो लोहा सबके घरों में रहता है और चांदी से बहुत सस्ता लोहा है अब बहुत जरूरी भी है अब मिल भी जाता है कहीं भी आप अपने बजार में चले जाएए और लोहा खरीद लाइए लेकिन लोहा भी ना मिले तो भी बहुत काम चल जाएगा ऐसा न नहीं चलेगा भोजन चाहिए अब भोजन लोहा की अपेक्षा बहुत सस्ता है घर घर में है अब मिल जाता है जरूरी भी है सस्ता भी है और खुब मिलता भी है लेकिन भोजन भी 10-20 घंटा ना मिले तो भी कोई हर्जा नहीं पानी चाहिए पानी बहुत जरूरी है तो पानी तो फ्री मिल जाता है कहीं भी चले जाओ किसी से भी फ्री में मांग लो बहुत जरूरी है बहुत सस्ता है और मिल भी जाता है लेकिन पानी भी 4-6 घंटा ना मिले तो भी काम चल जाएगा हवा हवा कितना जरूरी है हवा बहुत जरूरी है अब हवा बिना पैसे की मिल जाती है जहां रहो आप जहां बैठे हो वह ही अपने आप चल करके हवा हमारे पास आ जाती है और हमें मिलती रहती सुरकते रहो आक्सीजन लेते रहो कितना जरूरी है लेकिन हवा भी दो चार सेकंड ना मिले तो काम चल जाएगा आपका अपना स्वरूप वो स्वयम हाजिर हुजूर आप खुद है इसलिए हमें जितना जो जरूरी है वो उतना ही सरल है सस्ता है इसलिए हम उस सस्ते और आवश्यक एवं अत्यंत महत्वूर्ण चीज को पाचाने वह है आपका अपना अस्तित्व आपका अपना होना आप कौन है ये बात कहने के लिए ये उदाहरन कहा गया है कि हम दुनिया को जानते हैं संसार की बहुत सी चीजों को जानते पाचानते और प्राप्त भी करते हैं लेकिन साब कुछ जानना छुट जाता है बहुत जानने वाले को भी इस्मृति खोना होगा और सारी माया छुट जाएगी तुट जाएगी काया जीव अकेला आया जग में और अकेला जाया यहां चाहे जितना प्राप्त करो चाहे जितना जानो और चाहे जितना सम्मान पालो लेकिन सब छुट जाता है यहीं जीव अकेला आया है और यहां से अकेला जाना है अकेला वो कुछ ले करके नहीं आया है अब कुछ ले करके नहीं जाएगा लेकिन वो आया है और जाएगा इस बात को हमें पहचानना चाहिए तो मैं कह रहा था कि सुखी होने की सामग्री इकट्थी करो तो सुखी होने की सामग्री यहां मानव जीवन में ही संभव है और आज ही जग तक रोग बुढ़ापा और मृत्तु दूर है तभी तक यहां संभव है तो हम यहां काम करें भाई अब निवाते में कापी देर से आपनों के बीच कुछ कहता रहा कि हमारे जीवन का असली लाभ यही है कि दोस मिटें दुर्बूर मिटें और सद्गुनों की कमाई करके हम अपने जीवन से आत्म लाभ आत्म शान्ति की कमाई करें यही हमारे जीवन का सबसे बड़ा लाभ है बस बोलिए सद्गुरु देव की जय